एक चिड़िया देखी तो ख्यालों में बसा लिया, फूल देखा तो सपनों में देख लिया। इस तरह मैं बारहा ज़िंदा रहा, आसमान में चिड़िया और बागीचों में फूल देखते रहा। दोस्तों, पर्यावरण से हम हमेशा जुड़े रहते हैं। प्रकृति की चीज़ें हमें अट्रैक्ट भी करती हैं। वीकेंड शुरू नहीं हुआ तो हम आसपास के जंगलों में जाकर झील, नदियाँ, हरियाली देखने के लिए उत्सुक हो जाते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है कि इन पर्यावरणीय संस्थाएँ यानी इकोसिस्टम्स किस तरह से काम करती हैं? नमस्कार, मेरा नाम Anoop Jaipurkar, Knowyourbirds के पहले एपिसोड में आपका स्वागत है। इस श्रृंखला के माध्यम से हम पक्षियों की दुनिया को नज़दीक से देखने की कोशिश करेंगे। हमारे आसपास देखने वाले पक्षी, इनकी क्या खासियत होती है, इन्हें कैसे पहचाना जाता है और इनका हमारे जीवन में क्या महत्व है, ये हमें बताएंगे मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त रामानंद त्रिपाठी जी। नमस्कार।
नमस्कार अनूप जी।
रामानंद त्रिपाठी जी के बारे में थोड़ा आपको बता दूं, वैसे पेशे से ये बिजनेसमैन हैं, लेकिन करीब पंद्रह सालों से पक्षियों का निरीक्षण कर रहे हैं। इसका बहुत अच्छा वीडियो डॉक्यूमेंटेशन इनके यूट्यूब चैनल अरोमा वर्ल्ड के माध्यम से ये पूरी दुनिया भर में पहुंचाते हैं। तो रामानंद जी, आज इस पहले एपिसोड में हम किस पक्षी की बात करेंगे?
अनूप जी, ये बताएं आप, ये मई लास्ट वीक चल रहा है, धधक रहा है मौसम, इस तपती गर्मी में एक आवाज़ बड़ी सुकून भरी, बड़ी मधुर, बड़ी प्यारी आती है कानों में और अक्सर आती रहती है। ऑडियंस भी सुनते हैं, आप भी सुनते हैं, हम भी सुनते हैं। वो कौन सी आवाज़ है, किस पक्षी की आवाज़ है?
क्या आप कोयल की बात कर रहे हैं?
हाँ, ऑफ कोर्स।
कोयल की आवाज़, कोयल की आवाज़ बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारा गाती है कोयल।
गाती नहीं है जी, गाता है।
मतलब?
<laughs> मतलब ये है अनूप जी, सामान्य रूप से हम लोग बोलते हैं कोयल कितना अच्छा कुहू कुहू बोल रही है, कितना अच्छा गा रही है, लेकिन एक्चुअली होता ये है कि वो जो गा रही होती है, जिसको हम बोलते हैं, वो गा रहा होता है।
हम्म।
मीन्स कोयल जो काली कलर की हमें दिखाई देती है पक्षी, वो पक्षी एक्चुअली कोयल प्रजाति का मेल है, नर है, नर है जो गाता है और ये उसका प्रणय निवेदन है अपनी फीमेल को आकर्षित करने के लिए वो ये आवाज़ निकालता है।
ओ। ओ। ओहो। तो ये हम्म। ओके। तो ये मीटिंग सीज़न की वजह से ये आवाज़ हमें ज़्यादा सुनाई देती है इस सीज़न में।
जी। जी। ये सीज़न मई और जून, पूरा मई पूरा जून एक ऐसा सीज़न रहता है जब कोयल कुहुकती है और उसकी कुहू कुहू जो है वो पूरे वातावरण में हावी होने लगती है। आप महसूस करेंगे कि जून में, जून के कुछ रातों में भी पूरी पूरी रात कोयल कुहू कुहू करता है, मेल।
बिल्कुल।
तो ये गीत जैसे जैसे उनका उत्तेजना उनकी बढ़ती है और वो प्रणय के लिए व्याकुल होते हैं, वैसे वैसे उनकी आवाज़ बढ़ती है, वो निवेदन।
तो एक सबसे ज़रूरी चीज़ हमारे लिए जानने वाली ये है कि जो आवाज़ होती है वो कोयल मेल की होती है, तो क्यों ना हम उसको कोयला कहें?
जी। <laughs> कोयला निश्चित रूप से को, निश्चित रूप से कोयल जो है वो कोयले की तरह काली होती है।
कोयल कोयला। ओके।
रियली कौवे से भी अधिक काली होती है कोयल। कोयल से अधिक ब्लैक कोई पक्षी नहीं होता, प्योर ब्लैक होती है।
ओके।
और फीमेल जो है उसकी वो चितकबरी होती है, वाइट एंड कहना चाहिए एक हल्का काला कलर होता है उसके रंगों में, ब्लैक एंड वाइट होती है वो, धूसर काला होता है, प्योर काला नहीं होता। लेकिन दोनों की आँखें लाल होती हैं, एकदम सुर्ख लाल, और दोनों की चोंच लगभग सफ़ेद होती है, धूसर सफ़ेद कहना चाहिए, एकदम वाइट नहीं होती, एकदम धूसर सफ़ेद होती है। जब कोयल का नर जो है वो अपना गीत शुरू करता है तो उसमें एक पिच होती है, कुहू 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 कुहू, ऐसा आगे बढ़ता है वो। तो उस लास्ट वाली जो पिच रहती है जिसमें वो हाईएस्ट पिच पे जब जाता है कोयल, तो बीच में पिक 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 की जो आवाज़ आती है ना, वो कोयल फीमेल कोयल की आवाज़ होती है।
ओ।
तो ये दोनों का एक कॉम्बिनेशन होता है कि इधर से वो निवेदन हो रहा है और उधर से उस निवेदन को स्वीकार करके करीब आया जा रहा है।
तो हम जैसे अभी त्रिपाठी जी ने बताया, क्यों ना हम उसका एक वीडियो देखें और उसकी आवाज़ हम खुद सुने, और ताकि हमारे दर्शक समझ पाए कि मेल और फीमेल की आवाज़ में क्या अंतर होता है।
बिल्कुल फर्क क्या है, बिल्कुल आपको।
तो त्रिपाठी जी, कोयल के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताइए, जैसे कि वो क्या खाती है, कहाँ रहती है, किस ऊंचाई पे उड़ती है, बहुत हवा में दिखती है या ज़मीन के पास दिखती है, कुछ बताइए हमें।
कोयल ऐसा है अनूप जी, घने पेड़ों में रहती है, उसको घने पेड़ चाहिए, बहुत ज़्यादा ऊंचे पेड़ बहुत ज़्यादा छोटी जगहों पर नहीं रहती, मध्यम ऊंचाई के जो पेड़ रहते हैं घने पेड़ चाहिए, लेकिन पत्तों वाली जगह चाहिए, वहाँ पर रहती है। धूप से व्याकुल होती है, कारण कि काला कलर रहता है, वो धूप से ज़्यादा परेशान होती है, तो वो छाँव वाली जगहों पर को प्रेफर करती है। दूसरा, ये इंसेक्ट्स खाते हैं,
ओके।
वर्म्स खाते हैं, इंसेक्ट्स खाते हैं, और फलों में भी रुचि रहती है कोयल की, कुछ फल भी खाती है, लेकिन इंसेक्ट्स पर डिपेंड करते हैं।
और कोयल के बारे में आपको एक ख़ास चीज़ बताता हूँ। कोयल अपने अंडे कौवे के घोंसले में देती है, वो भी चोरी से।
अच्छा।
जब कौवे अपने घोंसला बनाते हैं, ये बा, जब बारिश लगती है तब कौवों का घोंसला बनाने का सीज़न शुरू होता है। उसी समय कोयल भी अपने अंडे देती है कौवे के घोंसले में। और आश्चर्य की बात यह कि कोयल अपने बच्चों से कभी नहीं मिलती।
ओके।
उसके बच्चों का पूरा पालन पोषण कौवा करता है। ये मैंने अपनी आंखों से देखा है।
मतलब उसको अपने बच्चों से बहुत ऐसा लगाव नहीं होता।
लगाओ क्या, कुदरत ने कुछ ऐसी व्यवस्था की है कि वो अपने बच्चों से मिलती ही नहीं, उसे अंडे देना है, उसके बाद उसे भूल जाना है, उसके बाद वो स्वच्छंद विचरण करती है।
अच्छा।
कोयल समूहों में नहीं रहती, कोयल पेयर्स बनाते हैं तभी मैटिंग सीजन के दौरान साथ साथ दिखते हैं, वरना अलग अलग ही रहते हैं।
तो आज हमें त्रिपाठी जी ने कोयल के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई, जो कि कभी मैं कभी बिल्कुल नहीं जानता था। शायद आप में से बहुत लोग भी नहीं जानते होंगे। तो thank you very much Tripathi ji, आपने हमें इस पक्षियों के इंटरेस्टिंग वर्ल्ड में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंट्री दी है।
धन्यवाद। <laughs>
और मुझे यकीन है कि आने वाले एपिसोड्स में हम पक्षियों के बारे में और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें जानेंगे।
निश्चित रूप से, और मैं समझता हूँ कि इसमें हमारे दर्शकों को भी इंटरेस्ट आएगा। और पक्षी एक येसुदास का एक गाना है जिसकी दो लाइनें मैं बताता हूँ। कौन है ऐसा जिसे फूलों से, गीतों से, पंछियों से प्यार ना हो। मैं समझता हूँ पक्षियों से हर किसी को प्यार होता है और हर कोई जानना चाहेगा पक्षियों के बारे में।
Thank you.